अगर आप लोगों ने बीएसएफ ट्रेडमैन में सत्ताईस सौ अठासी पोस्टों के लिए फॉर्म भरा तो ये वीडियो आप लोगों के लिए, हम आप लोगों के लिए डेली प्रैक्टिस सेट ला रहे हैं तो आप लोग अपना प्रैक्टिस सेट लगा के तैयारी को जांच सकते हो, आपकी तैयारी कितनी हो गई है। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, बीएसएफ ट्रेडमैन का फिजिकल अठारह जुलाई से स्टार्ट हुआ था, लास्ट सितंबर तक चलने वाला है। उससे पहले आप लोग अपना सिलेबस देख लें, आपका सिलेबस में क्या क्या आएगा। तो आप लोगों की GK GS current affair 25 number की आपकी पेपर में आएगी, मैथ आपकी 25 नंबर की आएगी, हिंदी इंग्लिश दोनों में से एक कर सकते हो 25 नंबर की आएगी, रीजनिंग 25 नंबर की। टोटल क्वेश्चन आपके 100 आने वाले हैं, माइनस मार्किंग इसमें है नहीं। समय आपको मिलेगा दो घंटे का। और इस बार कट ऑफ भी हाई जाएगी, काफ़ी लड़के यहाँ पर रनिंग क्वालिफाई हो रहे, कोई भी लड़का मुश्किल से ही इसमें रनिंग क्वालिफाई ना हो, लगभग सभी लड़के रेस क्वालिफाई हो रहे हैं। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इन क्वेश्चनों की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल की वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, उस पर जाके आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रीजनिंग के 25 क्वेश्चन करवा चुके हैं, तो 26वां क्वेश्चन है, इसमें निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व है, ये आपको बताना है, रेडियोधर्मी तत्व कौन सा है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यूरेनियम रेडियोधर्मी जो है तत्व है। तो यूरेनियम से संबंधित आप लोग कुछ और फैक्ट जान लें। यूरेनियम जो है ये आवर्त सारणी की अंत अंतवर्ती जो है श्रेणी एक्टिनाइड का थर्ड तत्व है, ये थर्ड तत्व है। और इसका परमाणु परमाणु अगर भार की बात की जाए तो इसका परमाणु भार कितना होता है, तो इसका परमाणु भार होता है दो सौ अड़तीस, इसका परमाणु भार होता है। तो ये भी आप लोग याद रखें। या प्राकृतिक में पाए जाने वाले सबसे सबसे भारी तत्वों में इसकी जो है गिनती की जाती है। तो ये क्या है, प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले तत्वों में सबसे भारी तत्व है। यूरेनियम क्या है, प्राकृतिक तत्वों में पाए जाने में पाए जाने वाले तत्वों में सबसे भारी तत्व है। इसका परमाणु क्रमांक कितना है, दो सौ अड़तीस, ये भी आप लोग याद रखें। और ये श्रेणी की बात की जाए तो एक्टिनाइड श्रेणी के थर्ड तत्व है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर आपका छब्बीस का हो जाएगा। छब्बीस का राइट आंसर आपका होगा option B uranium. Question number सत्ताईस है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किसके तहत आता है। जो संवैधानिक अधिकारों का अधिकारों का उपचार संविधान के जो है अधिकार किसके तहत आता है। तो सत्ताईस का जो राइट आंसर हो जाएगा, सत्ताईस का बी आ जाएगा राइट आंसर, मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार किसके तहत आता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मौलिक अधिकार के तहत आता है। इससे संबंधित कुछ और आप लोग फैक्ट जान लें। सत्ताईस से संबंधित संवैधानिक उपचारों का अधिकार अधिकार था ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसे संविधान की आत्मा कहा है। तो जो है संवैधानिक जो जो मौलिक अधिकार हैं इसको जो है भीमराव अंबेडकर ने क्या कहा था, इसे संविधान की आत्मा कहा था। और जो इसका जो मौलिक अधिकार जो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, इसको ये किस आर्टिकल के तहत आता है, ये twenty five twenty two article thirty two article के तहत आता है गाइस, सॉरी ये आर्टिकल जो है थर्टी टू के तहत आता है और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है गाइस अट्ठाईस। अट्ठाईस में क्या है, निम्न में से किस पाचन अंग में अम्ल होता है? तो किस पाचन अंग में अम्ल होता है ये बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आमाशय। आमाशय में जो है अम्ल होता है। कौन सा अम्ल होता है तो ये आप लोग याद रख लें। आमाशय एक पेशीय खोखला पोषण नली का फैला हुआ भाग होता है जो पाचन नली के प्रमुख अंग के रूप में कार्य करता है और गैस्ट्रिक जूस निकलता है। इससे कौन सा जूस निकलता है आमाशय से? गैस्ट्रिक जूस निकलता है, जिसे क्या हम लोग बोलते हैं एच सी एल, ये इससे निकलता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन नंबर उनतीस है। उनतीस में क्या है, पाक जलडमरू, पाक जलडमरू तथा मन्नार की खाड़ी द्वारा निर्मित तंग समुद्री जलमार्ग के कारण इनमें से कौन सा देश भारत से अलग स्थित है? तो भारत से अलग स्थित है। उनतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा, उनतीस का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, श्रीलंका। श्रीलंका कैसे हो जाएगा? पाक जलडमरू तथा मन्नार की खाड़ी द्वारा निर्मित तंग समुद्री जलमार्ग के कारण इसमें इनमें से श्रीलंका देश भारत से अलग स्थित है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी वाला हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस है गाइज, निम्नलिखित में से कौन सा रेशा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशों के रूप में जाना जाता है? तो इसमें सबसे मजबूत रेशा आपको बताना कौन सा हो जाएगा। तीस का राइट आंसर हो जाएगा, तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि हो जाएगा, जो डी हो जाएगा रेशम। रेशम फाइबर मुख्यतः अस्सी परसेंट फाइबरन से बना होता है, जो कि प्रोटीन प्राकृतिक और बीस परसेंट सेरिकिन, जिसे अन्यथा रेशम गम के रूप में कहा जाता है, अन्यथा रेशम गम के रूप में कहा जाता है। रेशम सबसे मजबूत प्राकृतिक फाइबर, इसमें मध्यम घर्षण प्रतिरोध तथा फेंका यार्न की ताकत फाइबर की निरंतर लंबाई के कारण होती है। रेशम यार्न की बाहों को तोड़ना हालांकि मजबूत रेशम रेशा से कमजोर होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वाला सही होगा। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन नंबर इकतीस है, इसमें क्या प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य क्या है? प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य क्या है? इकतीस को जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वाला हो जाएगा, विभिन्न रंगों के प्रकाश का संचारण या समावेश करना प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्नलिखित में से कौन सा बेटेड कोड भारित कूट नहीं है? तो इसका बत्तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन ए वाला हो जाएगा एक्सेस थ्री कोड। बत्तीस से संबंधित कुछ फैक्ट है आप लोग याद रख लें। एक्सेस कोड बाइनरी कोड एक पूरक दशमलव कोड और अंक प्रणाली है। यह 1970 के दशक में पोर्टेबल इलेक्ट्रॉनिक्स कैलकुलेटर के बीच में इस्तेमाल किया गया था। क्वेश्चन नंबर आपका है तैंतीस, ओजोन जिन शक्तियों विकिरणों को सोख कर जीव मंडल को सुरक्षा प्रदान करती है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें क्या कहते हैं? तैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, अल्ट्रावायलेट किरणें। यूवी भी इसे बोलते हैं शॉर्टकट में। तो अल्ट्रावायलेट जो किरणें होती, पराबैंगनी किरण एक प्रकार का विद्युत चुंबकीय विकिरण जिनकी तरंग दैर्ध्य प्रत्यक्ष प्रकाश से छोटी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, वेरी इंपॉर्टेंट है, बिरजू महाराज किस विधा के लिए सुप्रसिद्ध हैं? तो बिरजू महाराज हैं ये जो है कथक नर्तक एवं शास्त्रीय गायक हैं। उन्नीस सौ छियासी में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी वाला हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में प्रकाश कैसा प्रतीत होता है? तो पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में में आकाश कैसा प्रतीत होता है? तो इसका पैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वाला, काला। पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में आकाश का रंग कैसा प्रतीत होता है? तो ये काला हो जाएगा। इससे संबंधित थोड़े और फैक्ट आप लोग जान लें। नीले रंग के प्रकीर्णन के कारण आकाश नीला दिखाई देता है। नीले रंग के प्रकीर्णन के कारण प्रकाश का रंग नीला दिखाई, वायुमंडल की अनुपस्थिति में नहीं होगा, अतः आकाश का रंग काला दिखाई देगा। तो ये कुछ फैक्ट हैं, ये भी याद रखें आप लोग। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी ये बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छत्तीस का, छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वाला सही हो जाएगा, एनी बेसेंट। ये कब बनी थी? ये 1917 में जो है, 1917 में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी एनी बेसेंट। इनका जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म लंदन में हुआ था अठारह सौ सैंतालीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, क्वेश्चन नंबर है सैंतीस, भारत के नियंत्रण नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक लेखा जोखा संबंधित रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करता है? तो क्या हो जाएगा? भारत के नियंत्रण नियंत्रक महालेखा परीक्षक लेखा जोखा रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करते हैं?
तो सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा, सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी को। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक लेखा जोखा संबंधित रिपोर्ट राष्ट्रपति को प्रस्तुत करते हैं। क्वेश्चन नंबर है अड़तीस, प्रथम बौद्ध बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? तो प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? तो इसको समिति भी बोल सकते हैं, प्रथम समिति। तो इसका राइट आंसर अड़तीस हो जाएगा। गौतम बुद्ध की मृत्यु की प्रथम वर्ष ऋतु में इस तरह की प्रथम सभा सबसे पहले राजगृह में जो है बिहार में की गई थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। इसे जो है हम लोग संगीति भी बोल सकते हैं। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, राजगृह। क्वेश्चन नंबर है उनतालीस, पश्चिमी एवं पूर्वी घाटों का मिलन होता है। तो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट का मिलन कहाँ होता है ये बताना है। तो उनतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वाला, नीलगिरी, नीलगिरी की पहाड़ियों में। पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट का मिलन कहाँ होता है? नीलगिरी की पहाड़ियों में। नीलगिरी की पहाड़ियाँ गाइस बात की जाए तो तमिलनाडु और केरल में भी ये फैली हुई हैं। अगर इसकी बात की जाए यह तमिलनाडु में स्थित है और उसका सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो डोडा बेट्टा इसका सर्वोच्च शिखर है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन नंबर चालीस है। चालीस में क्या है? सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो सातवाहन सा, जो शासन जो सा, साम्राज्य था इसके संस्थापक बताना है। तो चालीस का राइट आंसर हो जाएगा, चालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा सिमुक, सातवाहन के जो साम्राज्य के संस्थापक थे। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर गाइस इकतालीस है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कहाँ, किसके विभाजन उसके कहाँ के सत्र में हुआ था? तो कांग्रेस जो था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन उसके कहाँ के सत्र में हुआ था? तो इकतालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, सूरत में। तो ये जो 1907 में जो है गरम दल और नरम दल के आपसी मतभेद के कारण जो है दो भागों में विभाजित किया गया था कांग्रेस को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, सिलिका जेल क्या है? तो सिलिका जेल क्या है? बयालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, सुखाने वाला पदार्थ, ये हो जाएगा सिलिका जल। <clears throat> तो यह सोडियम सिलिकेट से संश्लेषण द्वारा बनाया जाता है। यह कठोर होता है, यह एक प्रकार का सरंध्र होता है जो एक पैकेट है जो पर्स, हैंडबैग और जूतों के डिब्बों में आते हैं।
क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, जैव उर्वरक नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित करते हैं? तैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा अमोनिया में। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। जैव उर्वरक को नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित करते हैं? तो अमोनिया में इसे परिवर्तित करते हैं। अमोनिया में जैव उर्वरक जीवित उर्वरक है और जिनमें सूक्ष्म विद्य सूक्ष्म जीव विद्यमान होते हैं, ये पौधों के विकास के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। क्वेश्चन नंबर रहेगा चवालीस, शिव शिवा थापा का संबंध इनमें से किस खेल से है? तो ये जो शिवा थापा है इनका संबंध हो जाएगा बॉक्सिंग से। ये कहाँ के रहने वाले हैं ये भी आप लोग जान लें, ये रहने वाले हैं एक मुक्केबाज हैं असम के। इनका जो जन्म हुआ था शिवा थापा का असम में हुआ था, ये असम के रहने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, भारत में गेंडे का प्राकृतिक निवास कहाँ है? तो जो गेंडे हैं ये इनका प्राकृतिक निवास कहाँ है ये बताना है। पैंतालीस का जो ऑप्शन सी हो जाएगा, जो है काजीरंगा जो असम में जो पड़ता है, एक सींग वाले गेंडे के लिए ये काफ़ी फेमस है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है एग्जामों में। क्वेश्चन नंबर है छियालीस, वह सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी कौन थे जो ब्रिटिश जेल में तिरसठ दिनों को भूख हड़ताल के लिए हड़ताल के दौरान मर गए थे? तो वह सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी कौन थे जो ब्रिटिश जेल में जेल में तिरसठ दिनों को भूख हड़ताल के दौरान मर गए थे? मर गए थे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छियालीस का ऑप्शन ए, जतिन दास। जतिन दास सुप्रसिद्ध क्रांतिकारी थे जो तिरसठ दिनों की भूख हड़ताल के दौरान मारे गए थे। क्वेश्चन नंबर है सैंतालीस, विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सात अप्रैल को मनाया जाता है ये। इसका राइट आंसर हो जाएगा सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। अगर बात की जाए तो ये इसका मुख्यालय कहाँ है? स्विट्ज़रलैंड में इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, मानव में आवाज़ डैश डैश द्वारा उत्पादित होती है। तो मानव में जो आवाज़ है किससे उत्पादित होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कंठ लेरिंग्स के द्वारा जो है आवाज़ उत्पादित होती है। मानव में आवाज़ लेरिंग्स कंठ से उत्पन्न होती है, इसे वॉइस बॉक्स भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर गाइज आपका उनचास है, डैश यहाँ पर दिया गया है ब्लैंक भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो है इसका ए हो जाएगा, उड़ीसा जो है भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य है। अगर बात की जाए उसके बाद गुजरात आता है, झारखंड भी आता है बॉक्साइट उत्पादन करने वाले राज्यों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का क्वेश्चन नंबर पचास है, निम्नलिखित में से किस प्रकार का कोयला उच्चतम गुणवत्ता का होता है? तो सबसे उच्च कोटि का कोयला आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, एंथ्रेसाइट जो होता है ये सबसे उच्चतम कोटि का कोयला होता है, अस्सी से पंचानवे परसेंट इसमें क्या होता है, कार्बन की मात्रा होती है। दूसरे नंबर पर बिटुमिनस कोयला आता है, इसमें क्या है, पचास से अस्सी परसेंट जो है किसकी कार्बन की मात्रा होती है। थर्ड नंबर पर लिग्नाइट आता है, लिग्नाइट आता है, इसमें क्या होता है, चालीस से पचपन परसेंट कार्बन की मात्रा। पिट कोयला सबसे कम कार्बन वाला होता है। तो ये ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन थे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन या डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you guys.